खबर है दिल्ली से, जहां पर सिख सड़कों पर उतरे हैं और सिखों के सड़क पर उतरने के पीछे की जो वजह है वो आपको बता दें, ये सभी लोग जो हैं वो तिरंगे के अपमान से आहत हुए हैं, जो कि लंदन में जो भारतीय उच्चायोग है वहां पर खालिस्तानी समर्थकों ने किया। वहां पर जो अपमान करने की कोशिश की गई, जिसका वीडियो भी सोशल मीडिया पर काफी वायरल हुआ, उस चीज को लेकर भारत में सिख जो हैं वो काफी रोष में है, काफी गुस्से में, और इसे ही लेकर उन्होंने जो, जो भारत में उच्चायोग है ब्रिटेन का, उसके बाहर प्रदर्शन किया है और ब्रिटेन में हुए तिरंगे के अपमान को लेकर अपनी नाराजगी जाहिर की है। तो ये अपने आप में बड़ी बात है, क्योंकि लगातार खालिस्तान का मुद्दा जो है वो ट्रेंड कर रहा है। खालिस्तान का जो मुद्दा है वो लगातार खबरों में बना हुआ है कि किस तरीके से अमृतपाल की गिरफ्तारी कब होगी, इसे लेकर अलग-अलग तरीके की खबरें आ रही हैं, अलग-अलग तरीके के दावे भी किए जा रहे हैं। लेकिन दावों के बीच ब्रिटेन में जिस तरीके से तिरंगे का अपमान करने की कोशिश की गई, इससे नाराज सिखों ने भारत में सड़कों पर उतरकर प्रदर्शन किया। और प्रदर्शन के बीच में हालांकि आपको यह भी बता दें कि भारत सरकार भी ब्रिटेन से इस बात को लेकर नाराज है कि इनपुट देने के बावजूद, इंटेल देने के बावजूद भी इस तरीके की हरकत वहां पर कैसे हो गई। लेकिन, लेकिन बड़ी बात आपको यह बता दें कि लंदन में तिरंगे को उतारा गया था भारतीय उच्चायोग से, इसकी तस्वीरें भी सामने आई थी। लेकिन इधर शुरुआती इन्वेस्टिगेशन जो हो रही है उसमें अमृतपाल का जो नाम है वो अवतार सिंह खंडा के साथ भी जुड़ रहा है। अवतार सिंह खंडा कौन है तो आपको बता दें, अवतार सिंह खंडा जो है वो पाकिस्तान में बैठे बब्बर खालसा का चीफ है, परमजीत सिंह पंपा उसका खास बताया जाए, और, और बब्बर खालसा यूके को वो ऑपरेट करता है। और इसके साथ बताया जा रहा है कि अमृतपाल जो है वो लगातार संपर्क में था। और बब्बर खालसा के बारे में एक और बात यहां पर जानने वाली है कि अब बब्बर खालसा जो है इन दिनों प्रोजेक्ट के टू पर काम कर रहा है। यह लगातार खबरें आ रही कि प्रोजेक्ट के टू पर काम कर रहा है। क्या है के टू? कश्मीर में भड़काऊ गतिविधियों के साथ पंजाब में एक बार फिर से खालिस्तान मूवमेंट को खड़ा करने की प्लानिंग। अमृतपाल को इसीलिए पंजाब भेजा गया था। यह भी लगातार बताया जा रहा है कि पंजाब के जो पूर्व, अ, सीएम थे, मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह, उन्होंने तो, अ, पिछले साल ही 1 सितंबर 2022 को ही ये कह दिया था, एक सभा को संबोधित करते हुए तो उन्होंने कहा था कि अमृतपाल जो है वो दुबई से पंजाब लौटने के पीछे पाकिस्तान का ही हाथ है। और अब वो दावा जो है वो सही होता नजर आ रहा है। पंजाब में खालिस्तान समर्थक और वारिस पंजाब दे संगठन के जो प्रमुख अमृतपाल है उसकी गिरफ्तारी के लिए पुलिस लगातार राज्य में अभियान छेड़ रही है। डीआईजी जो है स्वप्न शर्मा, उन्होंने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की इस मामले को लेकर और उन्होंने बताया कि अमृतपाल का जो, जो कनेक्शन है वो आईएसआई के साथ में है। तो इस चीज का खुलासा जो है पंजाब पुलिस की तरफ से किया गया है। और अब इसमें पूरे मामले में एनआईए यानी कि नेशनल इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी की एंट्री भी जल्द देखने को मिल सकती है। तो अमृतपाल के मामले में बड़ा अपडेट ये भी है कि जल्द इस मामले में एनआईए की एंट्री भी हो सकती है। लेकिन एक चीज और यहां पर जानने वाली है जिससे आपको अंदाजा लगेगा अमृतपाल के मंसूबे क्या थे, क्योंकि लगातार एक शब्द का जिक्र बार बार हो रहा है जिसमें कहा जा रहा है आनंदपुर खालसा फोर्स, ये एक प्राइवेट आर्मी है, इसको बनाने की तैयारियां शुरू कर ली थी अमृतपाल ने। जी हां, ये बड़ा अपडेट है, एक प्राइवेट आर्मी बनाने की तैयारी शुरू कर ली थी और इसको लेकर जो हथियार हैं, जो कपड़े हैं, जो ड्रेसेस हैं, वो भी बरामद हुई हैं जिस पर एकेएफ लिखा हुआ है। और इसी को लेकर एसएसपी सतिंदर सिंह जो हैं अमृतसर के, उनका बयान आया था और उन्होंने कहा था कि करीब 100 से ज्यादा अवैध कारतूस जो हैं वो बरामद किए गए हैं। और जो जानकारी निकल कर आ रही है यह बताया जा रहा है कि अमृतपाल ने ही इनका अरेंजमेंट करवाया था। कहां से करवाया था, कैसे करवाया था, क्या पाकिस्तान के थ्रू हुआ था, ये सब चीजें जांच में अब आगे निकलकर सामने आएंगी। लेकिन इस बीच जो बड़ा दावा किया गया है अमृतपाल के वकील की तरफ से, ये काफी चौंकाने वाला है, काफी हैरान करने वाला, ये भी आपको जानना चाहिए, जिसमें साफ तौर पर कोर्ट में एक याचिका दाखिल की गई है। इस याचिका में क्या कुछ कहा गया है वो भी आपको जानना चाहिए। अमृतपाल का जो वकील है ईमान सिंह खारा, उसने पंजाब और चंडीगढ़ हाई कोर्ट में हैबियस कॉर्पस पिटीशन, जिसे हम कहते हैं बंदी प्रत्यक्षीकरण याचिका दायर की है। इसी याचिका में यह दावा किया गया है कि पंजाब पुलिस amritpal singh को पकड़ चुकी है, यह बड़ी बात है, मगर उसकी गिरफ्तारी शो नहीं कर रही है। साथ ही यह भी कहा गया है कि पुलिस ने जबरन और गैर गैर कानूनी तरीके से उसे कैद में रखा हुआ है और मांग की कि इसी सिलसिले में एक वारंट ऑफिसर को नियुक्त किया जाए। साथ ही यह भी मांग की कि वो मौके पर विजिट करें और अगर अमृतपाल पुलिस अफसरों की गैर कानूनी कस्टडी में पाया जाता है तो उसे रिहा किया जाए। पिटीशन में साथ ही यह भी मांग की गई है कि amritpal singh को अदालत में पेश कराया जाए। तो लगातार इस तरह की रिपोर्ट्स आ रही हैं, तमाम मीडिया रिपोर्ट्स में इस तरह की बातें निकल कर आ रही कि याचिका में इस तरह की जो बातें हैं वो कही गई हैं, इस तरह की मांग की गई है। हालांकि आपको यह भी बता दें कि याचिका पर सुनवाई हाईकोर्ट के जस्टिस शेखावत के घर पर हुई, इस तरह की रिपोर्ट्स भी हैं और इसमें कोर्ट ने अमृतपाल को पेश करने के लिए वारंट ऑफिसर नियुक्त करने से साफ इनकार कर दिया। लेकिन हां, और पंजाब सरकार को नोटिस जरूर जारी किया है और जवाब मांग लिया है। इस पिटीशन की जो अगली सुनवाई होगी वो 21 मार्च को बताया जा रहा है होगी। लेकिन फिलहाल बड़ी अपडेट यह है कि जो भारत में सिख समाज है उसका एक बड़ा तबका तिरंगे के अपमान से बुरी तरीके से आहत है और अपना विरोध दर्ज कराने के लिए दिल्ली में प्रदर्शन किया है। पूरी रिपोर्ट पर आपकी क्या राय है, इस पूरे सिनेरियो को, पूरे केस को आप कैसे देखते हैं और जिस तरीके का पिटीशन में दावा किया गया है कि क्या amritpal singh को पुलिस ने वाकई उठा लिया है और गिरफ्तारी शो नहीं कर रही क्योंकि पिटीशन में इस तरीके का दावा किया गया है, या amritpal singh अभी भी फरार है और पुलिस उसे किसी भी तरीके से अपने शिकंजे में वापस लाना चाहती है। आपकी जो भी राय हो नीचे अगर कमेंट सेक्शन में अपनी बात को आप जरूर लिखें। धन्यवाद।
VK News राष्ट्र के नाम।